हल्दवानी में हिंसा के बाद नॉर्मल होते हालातों के बीच उत्राखंट पुलिस और धामी सरकार फुल एक्शन के मोड में आ गई है पुलिस ने हिंसा करने वालों के खिलाफ एक्शन चुरू कर दिया है हिंसा की साजिश में अब तक चार लोग की गिरफतारी हुई है जबकि मामले में तीन FIR दर्च की गई है जिसमें एक दर्जन नामजद और पाँच हजार अग्याद पर मुकदमा दर्च किया गया है पुलिस लगातार गिरफतारी कर रही है जो सरकारी संपती बरबाद हुई है उसे उपद्रवियों से वसूला जाएगा पूरी तरह इंप्लीमैंट किया जा रहा है और पुलिस ने वो वहाँ ये किया कि कोई भी घर से बाहर ना निकले अन्यता पुलिस न लगातार रुमर्स उसमें न फैला है पुलिस लगातार इसे वह इसमें कारवाई बहुत सक्ती से करेगी जो भी उपद रही है उनके खिलाब सक्से सक धाराओं में यूएपी की धाराओं के तब भी इसमें कारवाई की जाएगी उधर उत्राखंड के सीम पुशकर सिंग धामी ने हलदवानी बहुचकर हालात का जायजा लिया एस्पताल में खायल पुलिसवालों से मुलाकात के बाद सीम ने कहा कि पुलिस पर हमले की प्लानिंग पहले से की गई हृँ पुलिस में जिन लोगों ने भी सरकारी संपत्ती जलाई है या लोगूं की संपत्या जलाई है, बहान जलाए हैं, उसके साड़े वीडियो फुटपिरेन्ट सबी उपलब्द हैं, उसको चेक किया जायेगा, जाचा जायेगा, और उसको जो भी कारवाही है, विदी सम्मठ ज अगले आदेश तक हल्दवानी में कर्प्यू जारी रहेगा और पूरे जिले में इंटरनेट से वाब बंद कर दी गई है। सुरक्षा के लिहास से एक हजार से अधिक पुलिस कर्मी भी तैनात के गए हैं। भारत की बाप रोहित सिंग सावल के साथ सिर्फ एबीपी नियूज पर एबीपी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी